नमस्कार, जय हिंद। यूट्यूब पर Itihas vimarsh में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज खबरों की खबर में हम देखेंगे उच्च शिक्षा के क्षेत्र में जो बदलाव आ रहे हैं और जो महत्वपूर्ण सूचनाएँ वे। आज खबरों की खबर के अंक में क्या है, एक नजर इस पर डालते हैं। खबरों की खबर के इस अंक में है, विद्यार्थियों को मिलेगी डीजी लॉकर की सुविधा, बीच में पढ़ाई छोड़ने वाले विद्यार्थी एनईपी के अंतर्गत देंगे अब एग्जाम, सीसीई और प्रैक्टिकल के कारण फेल विद्यार्थियों के रिजल्ट में होगा सुधार, और एकेडमिक उड़नदस्ता कॉलेज में पहुंचकर करेगा कक्षाओं का औचक निरीक्षण। तो आज इन कुछ प्रमुख समाचारों पर हम प्रकाश डालेंगे जो युवा साथियों के लिए, COLLEGE GOING बच्चों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो चर्चा की शुरुआत करते हैं डिजिटल लॉकर से। डिजिटल लॉकर क्या है, आप देखें। डिजिटल लॉकर एक वर्चुअल लॉकर होता है। इसमें आप अपने सभी जरूरी दस्तावेज जैसे PAN card, driving licence, voter ID card आदि को सुरक्षित कर सकते हैं। इसमें अकाउंट बनाने के लिए आधार कार्ड का होना भी बहुत जरूरी है। इस लॉकर में आप सभी प्रकार के सरकारी प्रमाण पत्र या डॉक्यूमेंट्स स्टोर कर सकते हैं। यह डिजिटल लॉकर क्या है और इसके संदर्भ में विश्वविद्यालय स्तर पर क्या प्रयास किए जा रहे हैं जिसके के आने वाले दिनों में हमारे युवा साथियों को लाभ होने वाला है। तो आइए देखें। जीवाजी यूनिवर्सिटी और उससे संबंधित कॉलेजों में जितने भी विद्यार्थी अध्ययनरत हैं उनके लिए डीजी लॉकर बनाने के लिए डेटा अपलोड करने का काम अब गति पकड़ने लगा है। विश्वविद्यालय के साथ ही स्वशासी कॉलेजों में डीजी लॉकर बनाने की प्रक्रिया को तेज कर दिया गया है। उल्लेखनीय है कि उच्च शिक्षा विभाग द्वारा यूनिवर्सिटी और कॉलेज में अध्ययनरत विद्यार्थियों के दस्तावेज डीजी लॉकर में रखने की कार्ययोजना पर काम किया जा रहा है। डीजी लॉकर में विद्यार्थियों के दस्तावेज सुरक्षित रहने के बाद उन्हें जगह-जगह दस्तावेजों का सत्यापन कराने की आवश्यकता नहीं होगी।
तो यह डीजी लॉकर का एक बहुत महत्वपूर्ण उपयोग है और इसके माध्यम से आने वाले समय में जो विद्यार्थी आए दिन परेशान रहते हैं कि हमारी अंक सूची खो गई है या हमारी जो टीसी है वो टीसी खो गई है या और किसी प्रकार का डॉक्यूमेंट्स, चाहे वो आधार कार्ड है, पैन कार्ड है और राशन कार्ड है, जो भी, तो वो सारे के सारे हम डीजी लॉकर में इवन ड्राइविंग लाइसेंस तक, तो हमारे चालान वगैरह भी नहीं होंगे, उन्हें हम सुरक्षित कर सकते हैं। तो इसी दिशा में विश्वविद्यालय और कॉलेज लेवल पर जो स्वशासी महाविद्यालय जो अपनी परीक्षाएँ स्वयं कराते हैं, वे अपने स्तर पर सभी विद्यार्थियों की अंक सूचियों का डीजी लॉकर तैयार कर रहे हैं, जिससे आने वाले समय में उन्हें किसी प्रकार की समस्या नहीं हो और जब भी मांगे तो उनके मोबाइल में जो ऐप होगा उस ऐप के माध्यम से डीजी लॉकर से वो अपनी उस सारी सामग्री को, जानकारी को बाहर निकाल सकते हैं। अब दूसरी खबर पर अपन प्रकाश डालते हैं। वह क्या है? बीच में पढ़ाई छोड़ने वाले जो विद्यार्थी हैं उनके संदर्भ में एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना है। अब ये बीच में पढ़ाई छोड़ने वाले कौन? जिन्होंने पिछले दो वर्षों में या दो वर्ष से पहले अध्ययन करना छोड़ दिया है किसी कारण से और अब वे आगे पढ़ना चाहते हैं, तो उनके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना आई है। इस सूचना को आप देखें, ये अखबारों में भी प्रकाशित हुई है। उच्च शिक्षा विभाग ने यह निर्णय लिया है कि सत्र दो दो हज़ार इक्कीस बाईस से पहले पढ़ने वाले जो विद्यार्थी हैं, जिन्होंने स्नातक प्रथम या द्वितीय वर्ष की वार्षिक पद्धति से परीक्षा या सप्लीमेंट्री पाने वाले विद्यार्थी जो हैं, उन्होंने पहले परीक्षा दी है, वे अगले वर्ष पढ़ाई जो करने वाले हैं वे नई शिक्षा नीति के अनुरूप ही कर सकेंगे। यह नया अध्यादेश उच्च शिक्षा विभाग द्वारा जारी किया गया है। नए एकेडमिक स्ट्रक्चर के आधार पर ही अब ऐसे विद्यार्थी नियमित अध्ययन कर सकेंगे। और इनके लिए जो एक और एक्सक्यूज है इसमें, यदि वो नियमित अध्ययन नहीं करना चाहें, प्राइवेट मोड में करना चाहें या डिस्टेंस मोड में करना चाहें, तो वो उसी पद्धति पे परीक्षा दे सकते हैं। अब जो पहले परीक्षा, जो परीक्षा प्रणाली थी, जिस तरह की पद्धति चल रही थी, सेमेस्टर सिस्टम था ग्रेजुएशन में, या जो वार्षिक पद्धति की पुरानी पद्धति वाली है, वो सारे के सारे अब यदि नियमित परीक्षा देना चाहेंगे तो उन्हें राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत जो सिस्टम है, मेजर माइनर ओपन इलेक्टिव वगैरह, उसी तरीके से अपनी आगे की शिक्षा को नियमित रूप से पूरा करना होगा। अदरवाइज वो प्राइवेट या डिस्टेंस मोड में परीक्षा दे सकते हैं।
और एक और मुख्य समाचार है, महत्वपूर्ण समाचार है, जो हमारे COLLEGE GOING बच्चों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। क्योंकि इस वर्ष पहली बार एनईपी के माध्यम से परीक्षा हुई थी, हम सभी जानते हैं, और उनमें बहुत से विद्यार्थी, खासतौर पर प्राइवेट मोड में जो विद्यार्थियों ने परीक्षा दी थी, इस बार एनईपी में जो नया नियम आया है उसके अनुसार ये है कि चाहे आप रेगुलर हैं या प्राइवेट हैं, किसी भी मोड में हैं, सभी को सीसीई देने हैं आंतरिक मूल्यांकन के लिए, सभी को प्रैक्टिकल देने हैं अगर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो, सभी को वोकेशनल कोर्स करना है, सभी को प्रोजेक्ट फाइल भी जमा करनी है, यानी सभी के लिए कंपलसरी थी। तो आमतौर पर लोग ये समझते हैं रेगुलर छात्र के लिए प्राइवेट स्टूडेंट केवल पेपर देगा, लेकिन ऐसा नहीं था। और इस चक्कर में बच्चों ने अपने कॉलेज में या जहां परीक्षा केंद्र थे वहां कांटेक्ट नहीं कर पाए वे समय पे, और उस स्थिति में उनके नंबर नहीं जा पाए, इससे उनका परीक्षा परिणाम फेल या सप्लीमेंट्री आया है। तो विश्वविद्यालय अपने स्तर पर यह प्रयास कर रहा है, हायर एजुकेशन से ऐसी गाइडलाइंस मांगी गई हैं कि अगर वो एक अवसर ऐसे विद्यार्थियों को देते हैं जिनके सीसी या प्रैक्टिकल नंबर रह गए हैं, तो उन्हें एक अवसर देके अपलोड किया जा सके, जिससे उनके जो परीक्षा परिणाम है, रिजल्ट्स हैं, वे सुधर सकें। B A, B S C, B com, B H S C सभी में जो फर्स्ट ईयर के विद्यार्थी थे उनके लिए। तो ये अगर अवसर आता है तो बहुत जल्द इस पर एक कार्रवाई होगी, और अगर ऐसा होता है तो 15 से 20 परसेंट तक परीक्षा परिणाम जो है वो सकारात्मक हो जाएगा। जिनकी सप्लीमेंट्री है वे पास हो जाएंगे, और जो फेल हैं कम से कम सप्लीमेंट्री भी उनको मिल सकती है। तो ऐसे एक चांस हैं, तो आप ये देखते रहें। Itihas vimarsh में भी इस तरह की कोई सूचना आएगी तो मैं समय समय पर देता हूं। और अभी पिछले दिनों विश्वविद्यालय ने पुरानी पद्धति से जो बच्चे पढ़ रहे थे सेकेंड ईयर और फाइनल वाले, उनके लिए एक अवसर दिया है सप्लीमेंट्री एग्जाम का। तो उनके लिए फॉर्म भरने की डेट भी इसमें घोषित कर दी गई है। अगर आप इस पे Itihas vimarsh के कम्युनिटी पर देखेंगे तो यहाँ जाकर ये आपको सूचना मिलेगी। और इस तरह की जो भी नई सूचना जो हायर एजुकेशन से संबंधित है वो सारी नई सूचनाएं मैं इसी कम्युनिटी पर पोस्ट करता हूं, जो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। तो कृपया आप इसे Itihas vimarsh में कम्युनिटी पर देखते रहें। और चलते चलते एक बात और, एक समाचार और है जो निश्चित रूप से आने वाले दिनों में उच्च शिक्षा की स्थिति को बेहतर बना सकता है। शासन स्तर पर, विश्वविद्यालय स्तर पर यह प्रयास किए जा रहे हैं कि एकेडमिक व्यवस्था को सुचारू बनाने के लिए अब महाविद्यालयों में औचक निरीक्षण किया जाएगा। कोई भी कॉलेज हो, बीएड कॉलेज हो, कॉमर्स के कॉलेज हो, आर्ट्स एंड साइंस कॉलेज हो, इन सभी में औचक निरीक्षण किए जाएंगे। शासन स्तर पर इसके प्रयास किए जा रहे हैं जो विश्वविद्यालय के माध्यम से होंगे। इनकी टीम बन रही है और एकेडमिक उड़न दस्ता तैयार हो रहा है, और उसके माध्यम से समय समय पर अचानक ये उड़नदस्ता संबंधित महाविद्यालयों में जो विश्वविद्यालय के अंतर्गत संचालित हैं, उनमें जाकर और ये देखेंगे कि उनकी लाइब्रेरी कैसी है, उनके यहाँ क्लासेस चल रही हैं नहीं है, स्टाफ की क्या पोजीशन है, बच्चों को कोई असुविधा तो नहीं है, प्रैक्टिकल समय पे हो रहे हैं, इस तरह तरह की चीज़ जो जानकारियाँ हैं ये सब देखी जाएँगी। पिछले नौ वर्ष से इस तरह का एकेडमिक जो दस्ता है वो तैयार नहीं हुआ था, इसलिए काफ़ी कुछ समस्याएँ भी आई थी। तो एक ये भी नया सुधार है। मुझे लगता है कि आज के लिए इस अंक में इतना काफ़ी है। समय समय पर खबरों की खबर के अंतर्गत मैं इसी प्रकार के और भी सारे समाचार आपके बीच में लाता रहूँगा। आप Itihas vimarsh से जुड़े रहें। ये सूचनाएँ आपको लगती हैं कि महत्वपूर्ण है तो आप अपने मित्रों के साथ इसको शेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ पसंद आए तो आप इसे लाइक अवश्य करें। कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी सुझाव या अपने जो भी आपकी जिज्ञासाएँ उनका समाधान भी आप कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक Itihas vimarsh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन पर जाएँ और ऑल के ऑप्शन पर जाएँ, जिससे सारी जो सूचना है इसके माध्यम से समय समय पर आपको मिल सकें। अभी तक के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।